आज सबसे पहले बात रूस युक्रेन जंग से जुड़ी उस खबर की होगी जिसे दुनिया के 81 देशों के होश उड़ा दिये हैं दावा ये किया जा रहा है कि पुतिन ने युक्रेन और नाचो के खिलाफ एक ऐसा 2-in-1 शेतां जंग में उतार दिया है जो युक्रेनी सेना के चीथड़े उड़ा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि रूस का ये तुफान अमारिका के F-35 और F-16 जेट को टारगेट पर ले चुका है असली जंग तो अब शुरू होई है रूस ने युक्रेन और नाचो के खिलाफ एक ऐसा शेतां उतार दिया है जो जमीन से आकाश तक युक्रेन के चीथड़े उड़ा रहा है आखिर रूस के सू-34 लड़ा को विमान में ऐसा क्या है जिसे देखकर युक्रेन और नाचो की वायुसे ना खौफ में आ गई है रूस ने उतारा टू-इन-वन शेतां पंद्रा महीने की जंग में ऐसा पहली बार हुआ है कि उसके लड़ा को विमान 40,000 फीट से बम बरसा रहे है जबकि 400 फीट से गोलियां बरसा रहे है आखिर पोतन ने इस लड़ा को विमान को वंद्रा महीने के बाद अब जंग में यूँ उता रहे है 40,000 फीट से बम मर, 400 फीट से गोलियां बरसा है चाहे रूस के जनरल हो या फिर योक्रेन या नैटो के जनरल सभी का मानना है कि जिसकी वायुसेना और हवाई हमले की दाकत सबसे प्रचंड होगी वही युद्ध का विजेता होगा बेचले किस दिनों से रूस, पूर्वी, दक्ष्मी और उत्तरी योक्रेन बर भीशन हमले कर रहा है रूस के इन हवाई हमलों में इसकंदर और किंजल जैसी बेहग ताकत्वर मैसाहिले शामिल वहीं इरान के शाहिट 136, शाहिट 131 और अराश 2 जैसे आती हादी हमले योक्रेन के लिए काल बन चुके है यहां तक कि गूज की रॉकेट आप्मी ने पूर्वी योक्रेन को मौत का खिला बता दिया है लेकिन इतने प्रचंट हमलों के बावजूद योक्रेन नैटो के दम पर जंग में टिका हुआ है इसलिए अब पुतिन ने अपने जनरलों के साथ मिलकर रूस का एक ऐसा लड़ाकों विमान जंग में उतार दिया है जो योक्रेन की राजधानी कीउ समेट आठ शहरों पर भयानक गोला बारी कर रहा है रूस का सू थर्टीफोर एक ऐसा लड़ाकों विमान है जिसे टू इन वन शैतान कहा जाता है रूस का सू थर्टीफोर एक ऐसा फाइटर है जिसके अंदर फाइटर चर्ट और बमवर्शक विमान दोनों की जबरदस्ट खोविया है डेफन्स एक्सपोर्ट्स के मुताबिक जंग के मैदान में जहां ये सू थर्टीफोर लड़ाकों विमान अमेरिका के चौत्री पीडी के F-16 और पाँच्वी पीडी के F-35 पाइटर जेट पर भारी पड़ रहा है तो वहीं बमवर्शक विमान के रूप में सू थर्टीफोर अमेरिका के B-1, B-2 और B-52 बमवर्शक पर एक किस साबित हो रहा है एक अनुमान के मताबिक रूस का सू थर्टीफोर पाइटर अब तक योग्रेन पर 500 हवाई हमने कर चुका है आप भी जान लीजिये कैसा है रूस का सू थर्टीफोर लड़ाको विमान रूस ने ओथारा two-in-one शैतान सू थर्टीफोर दो इंजन वाला दो सीट वाला लड़ाको विमान है सबी मौसम में काम करने वाला मीडियम रेंज का सोपरसोनिक बम वर्शक और स्क्राइक लडाको विमान है यानि SU-34 बम वर्शक की तरब बम वर्साता है और फाइटर जेट की तरब गोलियां वर्साता है सू 34, 2000 किलो मेटर प्रती घंटे के उच्छतम गती से उडान भर सकता है सू 34, 4000 किलो मेटर तक गोला बारी कर सकता है रूस का दावा है कि सू 34, 45,100 किलो ग्राम के वजन के साथ उडान भर सकता है अगर इसकी लंबाई की बात करें तो ये 72 फुट और 2 इंच लंबा है झाल किलो किलो बारी ने लोग के ली को ly ke भी 사 kao auf प्रेढ्स का लोगा है साल चाली साЗАР ЧААР सОФ उै अब सवाल उठता है कि आखिर 15 महीने की पीशर जंग के बाद रूस ने 134 लड़ाको विमान को जंग में क्यों उता रहा है इसका जवाब आपको जमीन से आकाश तब चल रही जंग से मिलेंगे डिफेंस एक्सपोर्ट्स के मुताबिक योक्रेन को नैटो के 31 और पश्यम के 50 यानि दुनिया के 80 देशों से 600 तरग घातक हतियार मिल रहे हैं लबब 12 लाख करोड से जादा के हतियार योक्रेन को मिल चुके हैं जिसमें जर्मिन, फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटन की तरब से बेहग अडवान्स और घातक टैंट मिले हैं जबकि एर डिफेंस के दौर पर योक्रेन को जर्मिन, अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटन की तरब से बेहग आक्रामक एर डिफेंस सिस्टम मिल चुके हैं जो इस सुवक राग्धानी कीउ में बाज की तरर रूस के हवाई हमलों पर हमला कर रहे हैं। अमेरिका का बैट्रियट मिसाइल सिस्टम के अलाबा, दो तरह के और अड्वांस सिस्टम योक्रेन में फॉल अक्टिव हैं। जिसकी वज़े से रूस के ड्रोन अटाक और मिसाइल अटाक ज्यादा सफल नहीं हो रहे हैं। लेकिन योक्रेन की सेन्य ताकत को पूरी तरह से कुचल नहीं पा रहे हैं। इसलिए अब रूस ने सू-34 लड़ाकों विमान से योक्रेन पर हमले शुरू कर दिये हैं। जोना सिर्फ योक्रेन और नाटो की फाइटर जेट और बम वर्षकों को तबाह कर डालेगा। बलकि योक्रेन के एर डिफेंस सेस्टम को भी सठीक हमलों से पूरी तरह से बरबाद कर देगा। देखिए कैसे सू-34 योक्रेन और अमेरिका के हवाई ताकत पर भारी साबित होगा। रूस ने उतारा टू इन वन शैतां। सू-35 फ्रंटलाइन बॉमर्स रूसी फ्रंटलाइन एविएशन के स्ट्राइक पावर का एक सबसे ब्रमुक लड़ा को दिमान बन गया है। सू-34 बम वर्षक के रूप में 40,000 फिर्ट से योक्रेन पर बम बरसा रहा है। जिसका तोड योक्रेन के पास नहीं है। अमेरिका के बम वर्षक B1B, B2 और B52 की अपयक्षा बेहत तेजगती से उठता है। ऐसा नहीं कर पाएंगे। सू-34 बेस्फोटक शम्ता वाले FAB 500 SH वाले 3-fall बम गिराने में माहर हैं, जो बेहत कम उचाई से गिराये जाते हैं। सू-34 विमान ग्राउंड बेस्ट एयर डेफेंस पर पैराशूट से भी बम गिराने में माहर हैं, जबकि अमेरिका के बमर ऐसा नहीं कर पाएंगे। या जिन्तिकाप। जबकि अमेरिका का F-35 पांच्वी पीडी का लड़ा को विमान भी, रूस के चौथी पीडी के सू-34 को आसानी से मार नहीं पाएंगे। यही वजय है कि अब रूस में हवाई ताकत के दम पर वोगरें को दबा करना शोरू कर दिया है। को रूसी वाय उसीना को सु थर्टी पोर का नया बैच मिलके आए आप ये देख लीजे कि रूस ने सौ से जादा सु थर्टी पोर को कहा-कहा तैरात किया है गादू बिस व्याकिक वनिशनिख प्रिजनक व को दिन अप्रिज़नस्टी वाइन पोलिटिचिसके रूसी वाय उसीना ने सु थर्टी फोर को रूस से लेकर सीरिया तक साथ एर बेस पर तैनात कर रखा है जहां से रूस योक्रेन पर हमले कर रहा है तावा किया गया है कि रूसी ने 106 सु थर्टी फोर विमानों को जंग में उतार दिया है कुछ रिपोर्ट के मुताबिक 10-134 लेपेटसक एरबेस से पूर्वी योक्रेन पर हमला कर रहे हैं जबकि 2-134 अखिविंस्क एरबेस से हमला कर रहे हैं 24-134 बोरोनेश मालशेवो एरबेस से दक्षनी योक्रेन पर हमला कर रहे हैं जबकि 36 Su-34 मोरोजोस्क एयरवेस से उत्तरी योक्रेन पर हमला कर रहे हैं। 25 Su-34 खुर्बा एयरवेस से कीव और उसके आसपास हमला कर रहे हैं। 25 Su-34 सीरिया के लाचकिया में खमेई मिम एयरवेस पर हमला करने के लिए तैयार खड़े हैं। बाकि Su-34 हवा में अमेरिका और नैटो के बॉमर और फाइटर जेट को खदेडने में लगे हुए हैं। रूस हवाई हमलों से योक्रेन को पूरी तरह से घुटनों पर ला रहा है। अमेरिका का पैट्रियट मिसाइल सिस्टम भी तबाह हो चुका है। अमेरिका का ही हमार्स रॉकेट सिस्टम भी रूस के दूफानी हमलों के सामने तिक नहीं पाया है। इसलिए अब योक्रेन 200 F-16 जैसे लड़ाको विमानों से रूस को तबाह करना चाहता है। और अमेरिका खुल कर रूस के खिलाफ हवाई युद्ध शुरू करने जा रहा है। जरा देखिए कैसे अमेरिका और योक्रेन अपने विमानों से रूस को हराना चाहते हैं। पश्चिमी मीडिया के रिपोर्ट के दावों के मताबिद दन नेदर लेंड्स योक्रेन को 42 F-16 फाइटर जट देने जा रहा है। यानि योक्रेन की वाय हुसेना 42 F-16 फाइटर जट से रूस पर हवाई हमला करेगी। खबर के मताबिक योक्रेन ने शुरू में F-16 जैसे 200 लड़ा को विमानों की मांग की थी। लेकिन अब खबर है कि दन नेदर लेंड्स से 42 F-16 फाइटर जट मिलने के बाद वो रूस पर हमले शुरू कर देगा। योक्रेन के कमांडरों के मताबिक रूस ने अपने इलाकों को आजाद कराने के लिए उसे तुरंट F-16 फाइटर जट की चार एसकॉर्डन की जरूरत है। यानि अब योक्रेन को तुरंट 48 F-16 फाइटर जट चार एसकॉर्डन में मिल जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि 42 F-16 फाइटर जट दन नेदर लैंड्स योक्रेन को देगा, बाकी 6 F-16 जट दूसरे नैटो देश योक्रेन को देंगे। वहीं रूस ने भी ऐलान कर दिया है कि वो योक्रेन को मिलने जा रहे हैं 42 F-16 फाइटर जट को हवा में ही तबाह कर देगा। रूस अपने मिव और सुखोई सीरीज के 700 लड़ा को विमानों से पलतवार करने को तैयार हो चुका है। अब सुखोई 34 फाइटर जेट और बॉमर के रूप में रूस का ब्रहमास्त्र बन चुका है। 15 दिनों से योक्रेन की राजधानी कीव पर घातक मिसाइल, ब्रोन और रॉकेट से हमले बहुत तेज कर दिया है। यहां तक कि अपनी किंजल मिसाइलों के दूफानी हमलों से कीव में मौझूद अमेरिका के पैट्रियट मिसाइल सिस्टम को भी तबाह कर डाला है। पिछले दो हफ़ते से रूस के खिलाफ योक्रेन ने काउंटर अटैक तो बहुत तेज कर दिया है। लेकिन जिस तरह से योक्रेन को मिले सबसे अडवान सत्यार युद्ध में तबाह हुए हैं। उसने अमेरिका, ब्रिटन, जर्मनी, फ्रांस, पोलन, फिनलन जैसे देशों के होसले पस्त कर दिये हैं। रूस को भले ही जंग में भयानक नुकसान हो रहा हो, लेकिन रूसी से ना जम कर पलटवार कर रही है। पूरवी योक्रेन के 10 इलाकों पर पिछले 24 घंटे में रूस ने 1200 से जादा हमले किये हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि 134 लड़ाकों विमान से ने पटने के लिए योक्रेन और नैटो अब क्या करेंगे। क्योंकि रूस का 2-in-1 शैतान योक्रेन में साक्षाथ हवाई मौत साबित हो रहा है।